प्रदेश वर से आए वे हमारे सभी उद्यमी साथियों बाईयों बेनों आज विश्व उद्यमिता दिवस्य इस उसर पर मैं आप सब को फिर्दे से अविनंदन करते वे बढ़ाई देता हूँ और एक बहुत अच्छा संजोग है कि आज मार्ग पंचिमी का दिन भी है मार्ग पंचिमी अगर आप कि सामान्य जगत की बात करेंगे तो इसमें जिव जन्तों की प्रतिक प्रकृति की प्रति हम सब की प्रेम का अंडराग का एक पर्व है लेकिन अध्यात्मिक दिस्से अगर आप देखेंगे तो हर व्यक्ति के अंदर छुपी वी आध्यात्मिक सक्ति का प्रतिक है उस सर्पेंट पावर की प्रतिक है जो हर व्यक्ति के अंदर मौजूद है और उद्यमी उस सक्ति को अपने अंदर समेट करके जब अपनी अद्वुत किर्ति से समाज के सामने देश के सामने अपने पुर्सार्त को प्रकट करता है तो एक सफल उद्यमी की रुप्य उसकी गिंती होती है और विश्व उद्यमता दिवस और नाग पंचिमी का अद्वुत संजोग अप्यंत महतुपूर्ण है और इसका लाब विभाक की अपर मुख्य जाय को चौंतिस साल सेवा में कारे करते हुए हैं मैं इस उसर पर उनको भी बढ़ाई देता हूं भायो बेनों आज विश्व उद्यमता दिवस के उसर पर अने कार्यक्रमों को यहां पर आगे बढ़ाया जा रहा है इसकी अबाधी का सबसे बड़ा प्रदेश है और यह भी सहीटा जो कि सबसे बड़ी आवाधी थी लेकिन कि आगा अग्स Keirs said पहले पोई के किसम मैं चाहता था उत्तरप्रदेश का नाम सुनकर के लोगों में भैपैदा होता था लेकिन आपने पिछले एक सब्ता के अंदर रिजॉर्ब बेंग की नीती आयोग की रिपोर्ट को आपने देखा होगा कि रिपोर्ट क्या बताती है उत्तरप्रदेश कि आधिक निवेश करने वाला प्रदेश बन प्रदेश करने वाला cd सब्तरप्रदेश ऑख सबसे अधिक घरेलू पर्यटक को औंशी है, अपने चैत्र में इसलेश में आकर्शित करने वाला प्रदेश बन गया है कि उत्तरमदेश कि बैंकों से सबसे एधिक उद्योगों को धंदासी देने वाला प्रदेश बन गया है और अध्तरमदेश कि इन्वेस्टमेंट के एक नए डिस्टिमिटेशन के रूप में देश और दुनिया के सामने फुस्तुत हुआ है यह चानक नहीं हुआ कि इसके पीछे देश के सुस्षी प्रधानमंत्री मोदी जी प्रेणा उनका मार्ग दर्सण उनका निक्त्रत्त्तों है ही साथ-साथ उसमार्ग दर्सन और नित्रत्व से प्रदेश सरकार ने बिना वहिवाव के समाज के प्रतेग तपके को साथन की योजना के साथ जोड़ करके अपने प्रतेग जितने भी हमारे इंवेस्टर पार्टनर थे उन सभी इंवेस्टर पार्टनर्स को सुरक्सा को जो विश्वास दिलाया आज उसका प्रदाम है कि उक्तरप्रदेश निवेश के सबसे इच्छे कंतप्य की रूपने देश और दुनिया के सामने जाना जा रहा है कि इसकी प्रिष्ट भूमी तैयार होती है 2018 में जब प्रदानमंत्री मोदी जी ने उक्तरप्रदेश के पहले इंवेस्टर समिट का उद्भाटन किया था याद करिए उत्तर प्रदेश ने उससे पहले अपने प्रदेश के पहले अस्थापना दिवस्के उसर पर उत्तर प्रदेश ने एक नई योजना प्रारंब की थी और योजना थी वन डिस्टिक वन प्रॉडक्ट की उपेक्सित पड़ेवे मसमी सेक्तर को कि उपेक्सित पड़ावा थे तक दम तोड़ रहा था कि कही पॉलिशन कंट्रोल बोर्ड का कहीं पर बिद्द विभाग का कहीं पर किसी अन्य विभाग की उपेक्सा का तंस जेला था और उनकी प्रतार्णा से त्रस्त हो करके कि हमारे उद्द में प्लाइन कर रहे थे या अपने कारोबार को समेट करके कुछ और तिसा की और अग्रसर हो रहे थे और तब हमारी सरकार ने तैय किया था कि नहीं कि अगर अध्योगिक निवेश के सबसे बड़े कंतप्वे की रुप में स्तापित होना है तो हमें अपनी ताकत को पहचानना होगा और हमारी ताकत है मसली के कलश्टर जो रगदेस में पहले से मौजूत थे शेकड़ों वर्सों की विरासत हमारे पास है जिसके बारे में प्रधानमुत्री मोदी जी ने आजादी के मरित महत सव वर्स में कहा था कि अगर हमें विक्सित भारत बनना है विक्सित भारत के लिए बुलामी के अंसों से मुक्ति और विरासत का सम्मान यह आउस्यक्त है और विरासत ही है इस सेटर की उत्तरफदेश को परंपरा का तुरूप से जो कुछ प्राप्त हुआ था कि मैं से में कई कलस्तर अलग लग छेत्रों में लग बंदी के कारपड़ा और आज मुझे प्रसंता है पिछले शेवर्स के अंदर प्रियास हुए हैं इसने उत्तरफदेश के एक्सपोर्ड को लगत तीन गुना कर दिया है अगर हम मात्र शेवर्स में तीन गुना अपना एक कोई कारण नहीं कि कोई जैसी महामारी का मुकाबला करते हुए अगर उत्तरफदेश का एक्सपोर्ड तीन गुना होता है कोई कारण नहीं कि आने वाले पांच वर्स में उत्तरफदेश वन टिलियंड डॉलर की कौनों में नबने हैं पिछले एक सब्ता की रिपोर्ट उन कि निवेश के सबसे बड़े कंतव्य की रूप में भरतावा उत्तरफदेश देश का राज्य है बैंकों की सेवाओं को बहतर तरीके से उत्व्यमों तक पहुंचाने वाला अग्रणी राज्य उत्तरफदेश है और यह वास्तों में उत्तरफदेश की और तरफदेश के नौजवानों के सामने लिए उत्तरफदेश से में वहनों के सामने बहुंके तरफदेश के नाखी कों के सामने पैचान पसंकट पहलें आज कोई हमारी पहुंद था प्रश्ण नहीं खड़ा कर सकता है और इसलिए अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग स क्टर में हम लोगों ने इसके लिए विवस्थ्थ रूप से सब्सक्राव करना प्रारभ किया आज उसके पीना। हम सब के सामने हैं कि पहली बार हो रहा है कि आप मेंस से चैनली और यदे जरो के सिके द्वारा निजी और योगी पार्कों को विस्द करने और आज यह पार्क दस एकड़ से देगे पचास एकड़ के छेत्रफल में तयार होने हैं और आज तीन नए निजी और दोगिक पार्क को विक्सित करने के लिए यहां पर इंसेंटिब के चेक उपलब्त करवाई जा रहे हैं जिसमें यहां पर दस से पचास एकड़ भूई में और जोगिक पार्क विक्सित तो होने ही हैं और जोगिक भूकंट करे करने पर सथ प्रसत स्टेंप ड्यूटी की छूट प्रदेश सरकार उपलब्त करवा रही है पार्क विक्सित करने पर पचास लाग रुपे प्रति और विक्सित होने वाले पार्क में 75 फिस्टी वोगंड मसमी इकाईयों के लिए और अरक्सित होंगे और यहां भी तैय किया गया कि विक्सित नीजी पार्क में भूमी क्रैक करने वाले उद्यमियों को 50% इस टाइम उट्यूटी चूट और मसमी नीती 2022 में अन्मन्य जो कै इस स्कीम का लाप हमारे उद्यमि लेंगे इस विवस्ता के तहट आज तीन नये जो निजी पार्क है इनके लिए अभी इंसेंटिव पितरन का कारे भी यहां पर अभी संपन्न हुआ है मैं उन सभी जो विक्सित पार्क को विक्सित करने वाले उद्यमियों और निजी और पार्क को प्लेज योजना के अंतरकत आगे बढ़ने अले उद्यमियों उन सब का हिरदय से विलंदन करता हूं उनको बधाई देता हूं और विश्वास बच्ट करता हूं कि बहुत सीग्र उनके द्वारा इनिजी और योगिक पार्क में निवेश आमंतित करते वे इस कार अधियमी तुर्गटना पीमा योजना है वायू वेनों आप सब जानते हैं कि इस सदीकी सबसे बड़ी मारी का सामना ऑफ प्रदेश ने भी देशने भी दुनिया ने भी आइट को गुट्तर प्रदेश के प्रश्वास नहीं करते दें क्या होगा दो इसका मैंने का यह अपने को सम्वाल लो जो पस्वाल देगा कुंभतर प्रबंदन तरीके से उत्तर प्रबेश की टीम ने बहतरीन तरीके से तबान मत्री मोधी जी चीए मार पृस्टन ने पड़के लिए कि सबसे कंवा संक्रमण कि तो सबसे कंट एक सिनेशन एक एक घर में दस्तक देने के लिए उत्तरवदेश की हल्थ वरकर जाकर के कोविट जैसी महमारी से बचाने का काम भी किये और सबसेदिक सायता प्रदान करने वाला राज्यव उत्तरवदेश रहा है जिसने पने नागरिकों को दोरान उनके साथ खड़े होकर के संबल प्रदान किया और आज मैं इस बात को कह सकता हूं कोई आज के दिन पर उत्तरवदेश एक रेवनियू सर्प्लस स्टेट बन चु के रूप में वाटर वे के रूप में ग्रामेंड चेत्र की कनेक्टिविटी को बहतर करने के लिए प्रदेश में निवेश के लिए मेडिकल डिवाइस पार्क बन रहा है कई फार्मा पार्क बन रहा है कई पे प्लास्टिक पार्क बन रहा है कई फ्लेक्टिट फैक्ट्री लोग अपना कारोबार समेट करके आगे वड़ते हैं लेकिन आज यह हकीकत है जमीनी हकीकत है आज हर वेक्ट उत्तरप्रदेश में आना चाहता है और हर प्रदेश उत्तरप्रदेश के बारे में जानना चाहता है यह चीजह आज जब उत्तरप्रदेश में उत्तर भारत का पहला डाटा सेंटर स्थाबित होता है लोगों को लगता है क्या यह सचमुच उत्तरप्रदेश में ही लगा है क्या कोई जोंती है क्या उत्तरप्रदेश में लग रहा है हम कहते हैं उत्तरप्रदेश में लगनी रह कि फिल्म सिटी अई गय और ब्रदेश की फिल्म सीटी की हलचल मुंबई तक सुनाई देने लगती है हर एक फिल्म एक्टर विरेकटर फ़र प्रोडुजर उत्रप्रदेश में आने के लिए उत्सुप दिखता घ्रप्रदेश कि नहीं उत्तर प्रदेश में ईस एक विस्वास कर सकता है तीस करोड़ सरदहलू और परेटक उत्तरप्रदेश के धार्मिक परेटन के उत्तरप्रदेश में असंभु था वसंभु आज वह पार और यह कारें निरंतर आगे बढ़ना चाहिए इन चीजों को आगे बढ़ने के लिए प्रदेश सरकार ने जो अले कदम उठाये हैं जहां पहले गोलियां चलती थी वहां पे एसिया का सबसे बड़ा एरपोर्ट जेवर में उत्तरप्रदेश सरकार बना रही है जहां पे चोड़े बातों को लेकर के आंदोलन होते थे वहां पे पुर्वांचल एक्सप्रेस वे और बुंदेल खंड एक्सप्रेस वे पनाने का काम प्रदेश सरकार कर रही है कर चुकी है मत्यसे पूरब को रास्ते राजदानी को पुंदेल खंड से और पस्यम को पूरब से जोड़ने के लिए गंगा एक्सप्रेस वे का निर्मान का कारिविव दस्तर पर चलना है अनेक एयरपोर्ट का निर्मान वाटर वेज का निर्मान यह आज अक्तर प्रदेश की पैचान बन रही है डिफेंस कोरिडोर में जो निवेस हो रहे हैं कि बहुत सारे आउसर इसमें हम लोगों को आगे वढ़ने के लिए इसमें प्राफ्ट पूंगे और इस जिससे आज यहां पर प्रदेश के जो च्छानवे लाग एमेसमी उद्यमी है जिसमें से यहां पर अप्रमुख्य सुच्य और विभाग के मंत्री ने भी बताया कि लगभग स्तान में फीस्टी ऐसे थे तो सूक्सम थे पांच करोड सी कम के से कम की पूंजी जिनके उद्यम में लगी थी जिसका वार्षिक टर्णोबर 40 लाग से कम है चालिस लाग से उपर का टर्णोबर जिन्होंने जीएश्टी में अपना रेजिस्टेशन करा रखा है उनको हम लोगोंने पहले से ही दस लाग रुपे का दुरगटना पीमा का कवर उत्तरदेश सरकार ने कर रखा है उसमें जीएश्टी से हम उनको ततकाल दस लाग सब्सक्राइब की एक सुरक्सा पीमा का कवर उपलब्त करवाते हैं लेकिन यह सेक्टर जो उत्तरपदीश की पैचान थी कि 96 लाग में से उत्यमी अभी मातर 27 लाग नहीं अपना रेजिश्टेशन करवाया इस रेजिश्टेशन को बढ़ानी क्या हो सकता है दूसरा है हम लोगों ने कि स्रम विभाग के मात्यम से भी बहुत जो उस तक्के के लोग हैं जो सामाने अपने कारीगरी के घ्रिशन कर्फिते काम के साथ यूडए उद्यमिएं के उद्ध्यमिता के साथ वे उनको पहले से वहां कवर किया है लेकिन जो बचे हुए थे लोगों को पहली बार यह दुर्गटना पीमा योजना से कवर करने का प्रियास हो रहा है पांच लाक रुपे का दुर्गटना पीमा का कवर प्रदेश के 96 लाक यानि अगर कहूं मैं लगबग 90 लाक MSME उद्व्यमियों को परापत होगा और इसलिए मैं उन सब से कहूंगा कि वे अपना रेश्टे और और ओफ लाइन भी होगा और ऑफ लाइन भी होगा इस दोनों प्रकार से रेश्टेशन का कारें कोई भी होगा उस भीड़ में आप जाईए अलग-अलग छेत्र में हमने MSME में यह दिए वन डिस्टिक वन प्रॉडक्ट में हम लोगों ने 75 जन्पदों के लिए 75 यह से ज्यादा उत्पाद भी है अलग-अलग प्रकार के हैं कि वाराणासी में आप देखेंगे कई च्योटेग होएं ऐसे ही लखनों में है और वीक्षए आप जाएंगे वहां पर भी हैं कि बहुत सरी जी यह कार ऐसा है जो जमीन सरकार से नहीं लेता है अपने घर के अंदर अपने आनन में अपने स्वयमासी कि जमीन पर इन सभी कारोबार्यों को आगे बढ़ाता है असके करता है अन्य लोगों को भी रोजगार की सुद्धा प्लब्द कराता है हर एक से लेकर के दुस्त तक लोग जाकर के अपनी सर्विस पाते हैं अपना परिवार का पेट परते हैं हमने इसकी ताकत को कोरोना कालखंड में देखा था जब कुछ राज्यों ने उस समय उत्तरप्रदेश के कामगार और सर्मिकों को अपने यहां कोई तबज़ों नहीं थी उनके सामने प्लैन करने के लावा कोई दूसरा चारा नहीं था तब हम लोगों ने अपील की थी मसमी उद्यमियों से पिए जितने भी लोग आ रहे हैं इनका हम स्किल मैपिंग करा रहे हैं इनको अपने जन्पत में अपने गाउं में कारे मिले और 40 लाग उद्यमियों को प्रदेश के अंदर ही कारे मिला था आपने देखा होगा लोगों ने इस ताकत को समझा नहीं था को क्या तशकाली रूप से हमारीटाइनओ करूक आपर नेहनत कर परद्शान कर ना पर दाख मैं लेकिन राच्व से प्लाइं हूआ उनकी अर्थविवस्ता पे जितने लोग वहां से प्लैन की उतनी प्रिस्द की गिरावट अई दिधने लोग आएं तो पिरसत भाइश संस्ञें की अillas लो Beijцы कि स्थर उत्रब्रधिस चार्थ इस्भी फ्रोर Krाणे में अपना योगदान देंगे और वही हो रहा है और आज इसलिए पांच लाक रुपिय की दुर्गटना भीमा योजना मुख्यमंत्री सोक्सों मुद्यमी दुर्गटना भीमा योजना का सुभारम करते मुझे प्रसंता के अन्पोती हो रही है मैं उस उसर पर प्रदेश भरके अपने इस योजना से लाभानित होने वाले सभी 90 लाग मसमी उद्यमियों को रिदय से बढ़ाई देता हूं अपनी सुप्तामनाई देता हूं और मैं उन्स सबसे अपील करना चाहिए अपनी अपना रिजिस्टेशन तकाल इसके साथ इसके जल्दी करवा सकते हैं उसका ओनलाइन ऑफ लाइन दोनों सुप्त हैं उनको प्राप्त पुरें और इसका लाप उनको लेना चाहिए उत्तरप्देश सरकार अपने हर उद्यमी निवेसक और हर कारिकर और हस्त सिल्पी की सुरक्षा के लिए पूरी प्रतिवत्ता के साथ का सब्सक्राइब कर रही है कि पहली स्थापना दिवस को जब उत्तरप्रदेश सरकार में 2011 मनाया था है मैसे मी के वर्टिस्टिक वन प्रोड़क्रम को हम लोगों आगे बढ़ाया था और दूसे स्थापना दिवस 2019 में सब्सक्राइब मनाया उस और आपने देखा होगा प्रश्वकरमा स्रम सम्मान के अंतरकत अपने प्रमप्रागत कारेकरों और रचिस में पहुद की विवस्ता है कि उनको आत्म निरभर्दा के माग्रम से वापू के घृक्त परिकना को साकार करने का कारेकरम निरंतर आगे वढ रहा है और मुझे विश्वास है कि हमारे दि प्रदेश के अंदर नए डिजाइनिंग इस्टूट की स्थापना नए पैकेजिंग इस्टूट की स्थापना और नए ने तरीके से दो जब आगे को कर रहे हैं और मेरा मानना है इस पे फोड़ा भी कारें अगर अगे पढ़कर की स्थारिक्रम को आगे वढ़ा दिया दुनिया के इंदर चाहेगा देखना तुरी दुनिया लालाइट होगी आपके पीछे वुद्वुरादाबाद का तुपीतल की कारिकरी है तुप दुनिया के इंदर चाहने में इसको बहुत देर नहीं लगी कि और फिलौ अबाद के ला सद्रकून को दुनिया के अंदर च्छाने में लगेगी लखनों की चिकँछी करी को दुनिया के अंदर चाने में कोई देर नहीं लगे एक अभी बले यह थिएए कि जितना इनको उडर मिलता उतना यह लोग सप्लाई नहीं कर पाते हैं लेकिन इसको और अच्छे दंग से प्रस्तुत करने क्या हो सकता है जैसे पुरी दुनिया इधर आकर सिथो और यह चमता हमारे हस्पेसिल्पी और कारीकरों में और राज्य सरकार इसमें भरबूर सयोग करेगी मैं फिर से आज के सौसर पर लेज योजिना में नए तीन पार्क विक्षित करने के लिए जो आज इंसेंटिव यहां पर दिये गए चेक उपलब्द कराए गये हैं इन सभी निजी पार्क के जो इसके कारिक्रम को आगे वढ़ा रहे हैं उन सभी उद्यम्यों को और प्रदेश भर कि सभी 90 लाट में की दुर्कटना पीमा योजना से कबर होने जा रहे हैं इन सब को मैं सौसर पर हर्दे से बधाई देता हूं और एक बार फिर से आप सब को विश्व दिमता दिवस और नाग पंचिमी की हर्दे से बधाई और सुप्तामने देते हुए काने को ब्राम देता हूं